नमस्कार दोस्तों, AAROGYAM टीम में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश मिश्रा आपका वंदन और अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन को भी क्लिक करिए, जिससे आपको समय समय पर वीडियो अपलोड मिलता रहे। दोस्तों, AAROGYAM ग्रुप एक बहुत बड़ा ग्रुप बनता जा रहा है। बहुत ही कम समय में हमारे पास तीस हजार के आसपास मेंबर्स होते जा रहे हैं। चूंकि AAROGYAM ने विश्वास पैदा किया है, अभी तक जिन लोगों ने AAROGYAM में ऑर्डर किया है उनको बाकायदे टाइम पे प्रोडक्ट पहुंचा है और अगर कोई व्यवसाय से जुड़ना चाहा है तो उसको पूरा सपोर्ट मिला है। दोस्तों, घर बैठे अगर आप अपना व्यवसाय स्टार्ट करना चाहते हैं तो AAROGYAM टीम से संपर्क करिए। अगर आपको प्रोडक्ट है तो केवल और केवल AAROGYAM टीम से संपर्क करिए। AAROGYAM आपके सेवा के लिए तत्पर है। आज नमस्कार दोस्तों, AAROGYAM टीम में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश मिश्रा आपका अभिनंदन करता हूं। आज हम लोग अपने तीन महीने की मेहनत को देखने यहाँ पे आए हैं। किसान भाइयों, हम लोगों ने कुछ पौधों पे ऐसे प्रयोग किए जिससे हमको ये पता चला कि हमारा स्टीम रिच और बायो 95 और सेट के क्या रिजल्ट हैं और एनपीके हमने जो डाला है उसके क्या परिवर्तन मिले। आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो हम लोगों ने जब ये जैविक खाद का इस्तेमाल किया तो यहाँ पे मक्के की जो खेत पे जो हम यहाँ आए हुए हैं, इस मक्के खेत के गांठ और हाइट इतनी अच्छी बढ़ी है कि हमको इससे पहले इस पर विश्वास नहीं था कि ऐसा कुछ हो पाएगा। एक एक मक्के पे कम से कम सात सात आठ आठ चार चार भुट्टे हैं।
चार भुट्टे
अ, नमस्कार सर, क्या नाम है सर आपका?
नमस्ते सर। नमस्ते। प्रीतम राजपूत।
प्रीतम राजपूत जी, आप खेती में कई कंपनियों में काम करते आए हैं, तो इससे पहले भी आपने कई कंपनियों के प्रोडक्ट इस्तेमाल किए थे।
जी। जी। जी।
जो नेटसर्फ का एनपीके इस्तेमाल किया है उसमें आपको क्या परिवर्तन दिखा सर?
जी। सर इसमें परिवर्तन मेरे को ये मिला है कि जो पौधे का जो गोड़ है बहुत मोटा है और इसके जो ये ये पेरोन है बहुत बड़ी है।
जी, गोड़ है, हाँ हाँ। कितने पैरों हैं देखें जरा?
एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह।
पंद्रह,
पंद्रह और करीबन इसकी हाइट है नौ से दस फीट हाइट है मक्के की।
नौ से दस फीट। आपकी हाइट के अनुसार इसकी हाइट नौ से और
मेरी हाइट मेरी हाइट साढ़े पाँच फीट है और इसकी हाइट करीबन दस नौ दस फीट जा रही है।
नौ दस फीट है। और इसमें जो भुट्टे लगे हैं उन वो उनकी साइज
और इसमें भुट्टे इस भुट्टे इसमें एक दो तीन और ये चौथा निकल रहा है अभी।
चौथा निकल रहा है।
और भुट्टे का साइज़ करीबन एक फीट सवा फीट तक का है।
और दाने भी अभी धीरे धीरे अगर अपन खोलते हैं, अभी तो कच्चे हैं, अपन नहीं खोलते हैं, तो इसमें हमें परिवर्तन मिल रहा है।
हाँ दाने भी दाने भरा रहे हैं सर उसमें।
जमीन में जो नमी है, ये आपने पानी कई दिनों पहले दिया है, उसके बाद भी नमी बरकरार है, तो नमी भी जमीन में, जमीन सॉफ्ट भी हो रही है कुछ पहले से।
जी सर। जी सर नमी और से थोड़ी मिट्टी थोड़ी भुरभुरी हो रही है और इसमें नमी करीबन बीस पंद्रह से बीस दिनों तक रहती है।
हाँ। अच्छा, अभी अगर अपन यूरिया डीएपी डालते तो एक एकड़ में यूरिया डीएपी कितना डाल देते?
एक एक
लगभग दो हजार
वो दो ढाई हज़ार तक जाता है उन्हें एक एक बार में।
और अभी अपन अभी अपन ने जो एनपीके डाला है वो कितना डाला है?
एन पी के वो साढ़े साढ़े सात सौ का पड़ रहा है एक एकड़ का।
मतलब साढ़े सात सौ के खर्चे में हम ढाई हज़ार के खर्चे को मात दे रहे हैं।
जी सर।
अब हम जहाँ पे ऐसी जगह है, ऐसे कुछ पौधे हैं जहाँ पे आपने नहीं डाले हैं।
जी सर है ना सर इधर है ना सर आगे आगे इधर सर देखिए इधर।
हम अभी चलते हैं, यहाँ पे जरा मिट्टी बचा के चलना पड़ेगा, क्योंकि जूते भी खराब होंगे, कोई बात नहीं, खेती के काम में ये सब होता है।
जी। ये सर
अभी हम इन जगहों पे हमने नहीं डाले हैं तो इन पे हाइट और इनके जो डंठल की मोटाई है, आप जरा देखेंगे एकदम दुबले पतले जैसे अभी इनको खाना ही ना मिला हो।
जी सर जी सर और, और भुट्टे भी दो ही हैं और बारीक बारीक है।
भुट्टे भी दो हैं और बारीक बारीक हैं,
दुबले पतले हैं।
ये देखिए ये देखिए ये है।
दुबले पतले हैं। ये सब साथ की बुवाई है, ऐसा तो नहीं कि बाद की है?
ये नहीं सर सब साथ की वो ही है।
और आपके नीचे जो और भी पौधे हैं उनकी हाइट अगर अपन देखते हैं तो लगभग आपके पाँच फुट के बराबर ही है।
पच्चीस अक्टूबर की वो है। जी।
एक ही पौधे नहीं, इधर अपन ने नहीं डाले हैं और इधर हमारे सारी चीजें हैं।
जी सर। जी सर इधर नहीं।
जैसे इसकी हाइट कितनी होगी लगभग?
इसकी हाइट पाँच छः फीट पाँच छः फीट चार फीट
चार चार।
पाँच छह फीट और भुट्टे भी अभी बहुत कमजोर लगे।
पाँच छः
यहाँ पे आपने केवल यूरिया डीएपी डाला है।
केवल यूरिया डीएपी सर।
मतलब जो केमिकल हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं और जिनको लगता है कि हम पैदावार केमिकल से बढ़ा पाएँगे, पर ऐसा होता नहीं, केवल लागत लग रही है।
जी सर सर।
है ना सर? पिंकू जी, आप भी आपके सामने ही ये सारी चीजें हुई हैं।
गाँव
जी सर ये मेरे समक्ष ही सब पूरा कार्यक्रम हुआ है।
गाँव का नाम।
अब ये हम खंडवा जिले में हैं। सरदार जी नमस्कार, तुसी कैसे हो जी?
नमस्कार सत श्री अकाल जी। हाँ सब बढ़िया है सर।
बढ़िया सर। आप ये खेती देख रहे हो, आप यहाँ पे कोच हो, अपने जैविक खेत के, के कोच हैं, तो आपको कैसा अनुभव हो रहा है ऐसा रिजल्ट देखने पर?
हाँ जी ਵੇਖਦੇ ਪਏ हाँ जी हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। सर एक्चुअली मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है और मैं बहुत काफ़ी टाइम से इसमें जुड़ा हूँ और मैंने जो देखा है कि जैविक में भी मतलब जो नेटसर्फ के प्रोडक्ट्स हैं वो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देने वाले प्रोडक्ट है और किसान की लागत कम हो रही है उत्पादन बढ़ रहा है और जमीन सही हो रही है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म
मतलब हर तरीके से फायदा हो रहा है आप पैसे में देखोगे पैसे में फायदा हो रहा है उत्पादन ज्यादा हो रहा है प्रोडक्ट बहुत सस्ता है तो हर एक किसान को ये चीज यूज करना ही चाहिए।
बिल्कुल सही बात है। हम्म अभी आपने और किसान भाइयों को इसके बारे में बताया?
जी सर बताया ना सर मैंने मेरे जैसे मेरे खेत में रिज़ल्ट आया ना बहुत से किसान मेरे पास आए तो बोले भैया आपने क्या डाला हमको भी दो।
हाँ।
तो उन, उनको भी मैंने करीबन घर से पन्नियाँ बना बना के पंप दिए उनको ट्रायल के लिए उनको बहुत शानदार रिज़ल्ट मिला सर उनको भी।
अच्छा। अच्छा, अभी ये वीडियो पूरा भारत देखने वाला है, क्योंकि YouTube channel में AAROGYAM ग्रुप इतना भरोसेमंद ग्रुप है कि आने वाले समय में लोग AAROGYAM पे विश्वास करके लाखों रुपए इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं।
जी सर।
तो आप उनको कोई संदेश देना चाहेंगे?
सर उनको मैं यही संदेश देना चाहूँगा कि किसानों को रासायनिक खादों से बाहर निकलकर जैविक में आना चाहिए क्योंकि ये जे अपने रासायनिक खादों के खादों की अपेक्षा सस्ता भी है और बढ़िया और इससे अपनी खास बात तो ये अपनी ज़मीन सुधर रही है ज़मीन कठोर नहीं हो रही इससे।
हाँ। बिल्कुल दोस्तों, मैं ये बताना चाहता हूँ कि हम लोगों ने यहाँ पे तो जैविक खाद नहीं डाला था, लेकिन जब यहाँ पे हमने एक डेमो प्रैक्टिकल किया है तो आज ये देखिए कि यहाँ पे हमारे पास जो गठाने हैं, वो जो मक्का है वो इतना ज़बरदस्त है। और बात केवल इस ज़मीन की है। ये धरती माँ को हम जहर देते हुए इनको इतना कड़क कर देते हैं कि आने वाले समय में जो भी हमारे पास पैदावार आती है वो पैदावार में जहर की मात्रा होती है। जैसा खाएँगे अन्न वैसा होगा मन। विदेशी खाद, विदेशी बीज और विदेशी तरीके से जो अनाज पैदा होगा वो आने वाले समय में हमारी संतानों को एक स्वस्थ पर्यावरण नहीं देगा। तो इस ज़मीन में सबसे बड़ी चीज़ है SHET S H E T SHET soil health enhance technology जो वर्ल्ड की टॉप टेक्नोलॉजी है स्टीम रिच बायो 95 और एनपीके आप इसका इस्तेमाल करिए। इस वीडियो में चल रहे नंबर पर संपर्क करिए। आपको केवल प्रोडक्ट ही नहीं उपलब्ध होगा, आने वाले समय में आपको जैविक खेती के बारे में जो कुछ भी जानकारी है वो हमारी पूरी टीम आपको देगी। धरा प्रणाम सरदार जी।
धरा प्रणाम।
धरा प्रणाम पिंकू जी।
धरा प्रणाम।
धरा प्रणाम सर।